Hello friends, welcome to surtidesigner. Friends, आज की इस वीडियो में हम 3 पीस प्रिंसेस कट blouse बनाएंगे और इसे हम बोट नेक पर बनाएंगे और 36 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग हमने ली है 80 सेंटीमीटर और मेन फैब्रिक जो साड़ी में से होता है वो ही हमने यहाँ पर लिया है और इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो हम स्लीव्स में लाइनिंग यूज़ नहीं कर रहे इसलिए हमने 80 सेंटीमीटर लिया है। अगर आपको स्लीव्स में लाइनिंग यूज़ करना है तो आपको 1 मीटर लेना है। अब यहाँ पर टोटल लेंथ हमें 14 इंच रखनी है, तो 1 इंच इसमें हम प्लस करेंगे मार्जिन का, तो 15 इंच लेना है। तो 15 इंच पे मार्किंग करेंगे और शोल्डर लेना है हमें 7 इंच। आर्मोल भी हम 7 इंच ही ले रहे हैं क्योंकि 36 में शोल्डर और आर्मोल दोनों 7-7 इंच होते हैं। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा 36 का फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच, 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। यहाँ पर वेस्ट जो है वो है 30 इंच, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे 7.5 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए, 1 इंच बैक टक्स के लिए लेना है। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे और 1 इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमने बैक पार्ट की मार्किंग कर ली और अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो इसके जो आई हुक हैं वो हम फ्रंट में रखेंगे। तो यहाँ पर हमें मार्किंग कर लेनी है हाफ इंच की आई हुक की पट्टी के लिए। और यहाँ पे एक मार्किंग जो की है वो हमने फैब्रिक को स्ट्रेट करने के लिए की है, दूसरी जो मार्किंग की है वो आई हुक की पट्टी के लिए की है। अब यहाँ से शोल्डर ले लेना है, तो शोल्डर हम ले रहे हैं 7 इंच और आर्मोल भी हमें 7 इंच लेना है। यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो 36 का फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच। फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। इसे हम बेल्ट वाला बना रहे हैं तो जितनी भी हमें टोटल लेंथ रखनी है blouse की उसमें से 1.5 इंच माइनस कर देना है। तो हमने यहाँ पर 12.5 इंच पे मार्किंग की है और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 7.5 इंच।
और टक्स जो है वो 2.5 इंच ही रखना है, और अगर आप चाहें तो 2 इंच भी रख सकते हैं, लेकिन ये 3 पीस में बन रहा है तो थोड़ा सा उठा हुआ ही हमें बनाना है इसे, तो हमने इसको 2.5 इंच ही लिया है। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे। 1 इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। तो देखिए फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर ली। अब हमें बेल्ट की मार्किंग करनी है, तो इसके नीचे ही हम बेल्ट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर हमें एक साइड से 3 इंच लेना है, दूसरे साइड से इसकी जो लेंथ है वो 11 इंच रखेंगे, दूसरी साइड से हमको 2.5 इंच लेना है। दोनों मार्किंग को मिला देना है। तो इस तरह से हमने बेल्ट की मार्किंग भी कर ली है और अब इस पार्ट को हम कट करेंगे। तो फ्रेंड्स यही परफेक्ट तरीका होता है 3 पीस कट करने का बोट नेक में। तो आप कोई से भी साइज़ हो तो इसी तरीके से आपको कट करना है और इस तरीके से कट करने से आपका जो blouse है वो बहुत ही परफेक्ट बनेगा। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस टाइप से कटिंग करके। कटिंग कर ली है हमने इसकी और अब प्रिंसेस कट वाले पार्ट को कट करना है। तो यहाँ पर देखिए हमें मार्किंग करनी है 3.5 इंच पर। टक्स पॉइंट आएगा हमारा 10.5 इंच पर। अगर आप छोटा साइज़ बनाते हैं तो 10 इंच पर ले सकते हैं और अगर 36 साइज़ से बड़ा साइज़ बनाते हैं तो आप 11 इंच ले सकते हैं। इस तरीके से शेप देना है। टक्स की जो विड्थ रखी थी वो हमने 2.5 इंच की रखी थी। ये देखिए इस तरह से हल्का सा उठा हुआ देकर हमने शेप दे दिया है और अब इसको हम कट करेंगे। साइड से भी यहाँ पर हल्का सा शेप दे देना है। तो ये देखिए हमने इनको कट कर लिया और अब हम यहाँ पर मेन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो स्लीव्स कट करने के लिए बैक आर्म होल को मेज़र करना है। तो हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ा, बाकी जो आर्म होल आ रहा है वो आ रहा है हमारा 9 इंच का। तो अब यहाँ पर ये हमारा जो फैब्रिक है, तो देखिए इसमें जो इतनी बॉर्डर दी हुई है, इतनी चौड़ी बॉर्डर हमें नहीं लगानी है, हमें कम ही बॉर्डर लगानी है। तो इतनी बॉर्डर हमें कट कर देनी है।
अब इसकी जो टोटल लेंथ है स्लीव्स की वो हमें रखनी है 10 इंच की। 1.5 इंच हमने इसमें मार्जिन का लिया है, तो 11.5 इंच लिया है। इस तरीके से हमने स्ट्रेट में इसको कट किया। अब इसे हमें यहाँ पर 4 फोल्ड कर लेना है। आर्मोल देख लेना है कि 9 इंच है या नहीं, तो 9 इंच आ रहा है। 3.5 इंच पर स्लीव्स को हम डाउन करेंगे। यहाँ पर स्लीव्स राउंड है 12, उसका हाफ लेना है 6 इंच और 2 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। तो 8 इंच पे मार्किंग की है और यहाँ पर हम इसको कट करेंगे। 2 पार्ट्स में हमें फ्रंट के लिए शेप दे देना है। तो स्लीव्स कट हो गई है, बाकी जो हमारे पार्ट्स हैं वो हमें कट कर लेना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इसकी जो डिज़ाइन है वो देख लेनी है कि किस टाइप से डिज़ाइन है। और जब स्लीव्स कट करेंगे ना तब भी आपको डिज़ाइन देखनी है कि उसकी डिज़ाइन किस टाइप से दी हुई है। तो देखिए इसकी जो डिज़ाइन है वो ऊपर के साइड दी हुई है, तो सभी पार्ट्स हमें ऊपर के साइड पर रख कर कट करना है। प्रिंसेस कट वाले पार्ट को भी कट कर लिया है और यहाँ से हमें बेल्ट भी कट कर लेना है। तो सभी पार्ट्स हमारे कट हो गए हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी स्टिचिंग देखेंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.